बहुत स्वागत है आपका अभी जो है वो EAC की form आई है EAC 2022 की तो उसमें जो है वो EWS certificate कैसा आप सभी को required होगा इस वीडियो में मैं पूरी detail में बात करने वाला हूँ मैं आपको format भी दिखा दूँगा तो वीडियो को अंतक देखे देखिए उससे पहले जो है वो क्या-क्या इस वीडियो में मैं दिस्कस करने वाला हूँ वह आपको दिखा दिता हूँ तो इंट्रोडक्शन जो कि मैंने अभी दे दिया कुछ एक्स्टा इंफॉर्मेशन फॉर्मेट अगर सर्टिफिकर्ट नहीं है तो आप कैसे बनवा सकते हैं वैली सर्टिफिकर्ट नहीं होने क क्रूसियल लेट की बात करते हैं तो क्रूसियल लेट क्या होता है जो लाश्ट डेट ऑफ फॉर्म फिलिंग होती है उसी को जो है वो क्रूसियल लेट कहते हैं तो जैसे अगर आप देखोगे तो यहां पे सीधा जो है वो लिखा गया हुआ है कि लाश्ट डेट कब है यह कि लेकर गिसे अपको पता होगा कि एक अपरील से लेकर 30 अप्रील से लेकर 31 से मार्च अगले साल के तक उसे एक फैनानशील इर होता है तो उसी तरह आपका जितना भी category certificate है यह यह ews तो वो जो है वो आपका यbild 2021 सपोर्छ अब दोचरहें कि on अप्रील के बाद बनवाड है ओके तो आपका certificate कब तक valid रहेगा एक अप्रील 2021 से लेकर 31 मार्ज 2022 तक ही valid रहेगा candidates को अमोमन एक गलत फहमी हो जाती है कि वो सोचते हैं कि अगर वो suppose कि 8 October को जो है वो अपना certificate बनवाड है तो वो सोचेंगे कि 8 October 2022 तक उनका valid रहेगा ऐसा नहीं होता है आप किसी दिन बनवाओ के इवेन आगर आप जो है वो 30 फरवड़ी को भी बनवाओगे certificate तो 31 को expire कर जाएगा ओके तो ऐसा जो होता है अब आते हैं extra information जो कि मैं आपको बीच में दूँगा और format पे ओके तो format आप सभी को कैसा required होगा उससे पहले मैं आपको यहां पर दिखा दू कि देखिए यहां पर लिखा क्या गया हुआ है कि इस वाले यह वाला इस बात को जो राज समझेंगे हम आगे ओके जो कि एक्स्टा इंफर्मेशन यही में देने वाला था कि यहां पर आपको जो है वह यह चीज में संड है और इसी के बेसिस पर आपको अपना certificate बनवाना है मैं आपको एक format भी दिखाऊंगा और कैसा आप सभी को certificate बनवाना है तो यहां पर देखिए यहां पर जो है वो क्या लिखा जाएगा आप जिस भी स्टेट से बिलॉंग करते होगे तो यहां पर जैसे यूपी लिखा जाएगा government of उत्तरप्रदेश उसके बाद यहां पर आपका certificate नमबर हो गया यहां पर जिस दिन date आप जिस दिन certificate बनेगा व और दूसरी बात जो की बहुत इंपॉडंट थी यहां पर जो financial year के बात कही जा रहे थी तो यह वाला जो है वो आपको space में यही लिखता होगे यहां पर आपको क्या लिखा जाएगा यहां पर लिखा जाएगा 2021 2022 و کے यहां से 2021 2022 है तो यहीं बात जो है यहां पर 20 से कीस लिखा जाएगा फिनेंसियर जो है वह इस नहीं कर रहा हूं तो तो यहां पर आपको फॉर्मिट का एक डेम इधर भी जो है वह एक कंड़िये डिखाऊंगा तो देखिए वाला पहले समझ लेते हैं तो उसके बाद जो है वह यहां प आप सभी को यहां पर संटरर इसका बनवाना के यहां पर संटेरल संटरैल का मतलब क्या हूआ कि यह आप मतलब क्या हुआ कि внут.- जॉब के लिए या फिर अड्मिशन के लिए इस सभी चीज़ें के लिए अब्लाइ करें तो कभी आपको अगर सेंट्रल गबर्मेंट का कुछ यह इसलान के करें हो तो फजा पिर अपको कईश्वा सब्सक्राइबord है आपको जो है वह हो एक सेंपल एक मैं देखिए तो यह है जो कि दिखाए और करते हैं और उसके बाद यहाँ देखिए यह यहां पर शेंचे से और इनके बना हुआ है यह था 2862021 को कर दूसरा दो देट क्यों है वह वह भी मैं आप से 2022 और जो financial year है इस बात पर ध्यान दें financial year क्या है 2020 से 2021 और यही तो बात यहां लिखी गई थी कि financial year आपका कब का होना चाहिए 2020 से 2021 का और यहां भी क्या है 2020 से 2020 तो valid year आपका होगा एक साल आगे का 2021 से 2022 और जो financial year होगा 2020 से 2021 तो आपको certificate में यह दोनों चीज़े बहुत ब्यारी की से समझनी है दोनों equal नहीं होना चाहिए same नहीं होना चाहिए अगर आपने certificate बनवाया है अगर वो same हो गया है तो उसे बहुत जल्द ही जो है वो सुधार करवाए या फिर एक नया बनवाए हैं ओके और यहां पर देखिए कि आप सभी के पास जो हो यहां पर certificate date जो है वहाँ यहां पर दो-दो है अब number तो आपको जो है वह बी यहां दो-दो है तो भी मैं आपको बताता हूं कि देखिए पहले जो सर्टिफिकेंट या तो आप CEO level से बनवाए ओके और यह वाला जो डेट है यह वाला डेट यह वाला डेट यह वाला डेट है और अगर डियम वाला बनता तो यहां पर फिर एक पीसरा डेट लिखाता तो यह भी चीजे जो होती है तो आप सभी को यह बात भी ध्यान में रखनी है कि आप जो है वो सिर्फ आरो लेबल से भी बनवाओगे तो चलेगा या फिर आप सकते हो या फिर डियम लेबल से बनवा सकते हो तीनों में से कोई भी आपका चलेगा ओके अब देखिए नीचे आते हैं तो यहां पर नहीं है सब डिजिटल है यहां पर देखिए अधिया वह सेंपल भी दिखा दिया कि ऐसा ही सर्टिफिकेट होता है आप चाहे तो इसका आपको पाई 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 पाईगा ओके एक बार में तो जून नहीं कर पाऊगा तो मैं इतना कर दे रहा हूं आप जो है वह स्क्रीन स चाहे तो ले सकते हैं अब देखिए यहां पर कुछ इस्टुएंट्स को यहां पर डाउट रहती है कि अगर उनका सर्टिफिकेट टाइम पर नहीं बन पाया तो क्या होगा सीधी सी बात है कि अगर आपका जो है वह सर्टिफिकेट टाइम पर नहीं बन पाया तो आपको प अब बात करते हैं कि कैसे जो अगर आप सकते हैं तो सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आपको ब्लॉक में विजिट करना पड़ेगा और या फिर आप जो है मैंने बता दिया इनकी से किसी भी पहले जो है वाब अप्रोच करें ब्लॉक में जाने का या फिर सीसी सेंटर या फिर ऑनलाइन खुद अप्लाई करने के कोसिज करें या फिर अगर आपको इस वारे में कोई नॉलिज नहीं है तो एक कोई नियरेस्ट आड़ोकेट इन सभी स अगर वह बता देते हैं तो और उसके बाद जो है वह इस्टेट एंट सेंटर लिश्ट की मैंने बात बता दी कि यह सेंटर गवर्मेंट की जो है तो आपको सेंटरल लिश्ट लिखा होना चाहिए ओके जब फॉर्मिट मैं आपको दिखा रहा था ओके यहां पर देखिए जब मैं आप वो दिखा रहा हूँ तो यहां पर जो है वो एक चीज दीछे दिखा हुआ था यहां पर अगर आपने गौर किया हो तो तो देखिए यहां पर Central List ओके यह वाला पार्ट Central List लिखा हुआ है न कभी-कभी यहां पर सिर्फ State List लिखा रहता है हो कि आप सुभी को इतने पॉइंट्स में ने बता दी है कुछ बोनस टिप्स आपको बता देता हूं कि आप अपना बेजीचक EWS का जो है वो यूज कर सकते हैं और यह जो है वो एक साल तक वहलिट रहेगा और डॉक्मेंट वेरिफिकेशन यह सभी में आपको कोई भी प्रॉब्लेम नहीं होगी तो यहोप कि ESE के जो EWS सेटिफिकेट कैसा लगने वाला है इसके बारे में मैंने आपको जानकाड़ी दे दी इंस्टेट अगर कोई डाउट होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं थैंक्स पूर वाचिंग दे वीडियो एंड हैवा गुड डे